हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से आपके लिए बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेके आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा बैग जिसमें हमें ना तो राइस बैग की ज़रूरत है, ना फोम शीट की ज़रूरत है और ना ही किसी तरह की और नीचे के रखने के लिए कपड़े की ज़रूरत है। बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पे हम ये बैग रेडी करने वाले हैं। ठीक है, ये देखिए इस तरह से जो शादी वगैरह में पैंट शर्ट का कपड़ा मिलता है मैं उसी का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ से मैंने देखिए डबल फोल्ड करके ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन इंच का ये पीस कट कर लिया है। यहाँ से मैं इसे कट कर लेती हूँ फिफ्टीन इंच वाली साइड से भी। ठीक है, तो देखिए एक शर्ट के पीस में से मैं दो बैग रेडी करके दिखाऊंगी। ठीक है, एक बैग हम आज रेडी करेंगे, एक मैं बाद में रेडी करके दिखाऊंगी। ठीक है, इस तरह से देखिए थर्टी इंच की लंबाई मुझे चाहिए, लेकिन मैं थ्री इंच एक्स्ट्रा कट कर रही हूँ। थर्टी थ्री इंच की मैंने ये जो पीस है कट किया है और जो इसकी चौड़ाई है वो ट्वेंटी इंच है। और बचे हुए पीस में से भी मैंने दो पीस कट कर लिए हैंडल रेडी करने के लिए। इनकी लंबाई जो है वो है ट्वेंटी इंच और जो चौड़ाई है वो है थ्री पॉइंट फाइव इंच। देखिए हमारा एक मीटर कपड़ा बच गया है, उसका बाद में यूज़ करेंगे हम। इस तरह से मैंने दो पीस इसमें से निकाले, इन दो ही पीस का यूज़ करके हम बहुत ही ब्यूटीफुल सा बैग रेडी करने वाले हैं। ठीक है, ये देखिए इस तरह से जो पंद्रह इंच वाली चौड़ाई वाला जो पीस था मैंने इसे डबल फोल्ड कर लिया है और थ्री एंड हाफ इंच पे मैंने यहाँ से कट लगा लिया है। अब मैं इसे खोल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से। ठीक है, अब हमें दोनों पीसेस को हाफ इंच अंदर की और फिर ऊपर से डेढ़ इंच हमें फोल्ड करना है। ठीक है, इस तरह से इस पीस को भी और सेम इसी तरह दूसरे वाले पीस को भी। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से मैंने दोनों पीसेस पे सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे हम ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमें निशान लगाने हैं। अब इस पर स्टार्टिंग में दोनों साइड से हम 5.5 इंच पे निशान लगाएंगे, फिर 6 6 इंच पे हमें निशान लगाना है दोनों पट्टियों पे। दोनों साइड से पहले 5.5 इंच पे, फिर 6 6 इंच पे। और इस तरह से वेलक्रो के पीसेस ले लेने हैं और हमें दोनों पे स्टिच कर लेने हैं। ये देखिए इस तरह से वेलक्रो के पीसेस मैंने स्टिच कर लिए हैं। इसके ऊपर हम इसको इस तरह से रखेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से। अब हमें यहाँ पे कोई भी जिप वगैरह की जरूरत नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पे हमारा ये ऑर्गेनाइज़र रेडी होगा। अगर आपके पास वेलक्रो नहीं हो तो आप चिट बटन भी लगा सकते हैं, कांच बटन भी कर सकते हैं फ्रेंड्स आप। ठीक है, अब हमें इस तरह से फोल्ड करना है और जो इसकी लंबाई जो तैयार हुई वो है टेन इंच। बीच में सेंटर का पॉइंट का निशान लगाना है दोनों पीसीस पे। ये देखिए इस तरह से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, दोनों को इस तरह से रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए मैंने सिलाई लगाई है। अब इस तरह से किनारों पे से इस तरह से फोल्ड करना है। यहाँ से मैं पिनअप कर लेती हूँ। सेम इसी तरह हमें दूसरी तरफ से भी कपड़े को एडजस्ट करना है और पिनअप कर लेना है और दोनों तरफ सिलाइयाँ लगा लेनी है। देखिए सिलाई लग चुकी है। अब आगे से फिर से फोल्ड करना है हमें इस तरह से, ये देखिए इस तरह से, और दोनों साइड सिलाइयाँ लगा लेनी है। फिर से हमें ये देखिए अब अब आपको पता है कि यहाँ से ये क्या है, ये टेन इंच का हमारा पीस रेडी हुआ था। ठीक है, तो ऊपर की साइड भी हमें टेन इंच रखते हुए बाकी जो एक्स्ट्रा पीस मैंने जो लिया था उसे हम कट कर देंगे।
ठीक है, और आपस में इस तरह से रखते हुए घुमाते हुए कपड़े को हमें यहाँ पे सिलाइयाँ लगा लेनी है। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। अब जो बीच का पार्ट बच गया वहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरह से बन के ये हमारा बैग रेडी हो गया। चलिए मैं आपको इसमें कपड़े रख के दिखाती हूँ। हम इस पर हैंडल भी लगा लेते हैं। देखिए जो साइड वाला पार्ट है उस पर हम हैंडल लगाएंगे। हैंडल भी मैंने रेडी कर लिए हैं। इस तरह से दोनों तरफ वन वन इंच फोल्ड करते हुए हमें सिलाइयाँ लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से मैंने हैंडल को भी अटैच कर लिया है साइडों में। अब मैं इसमें देखिए कितने सारे सूट आपको रख के दिखा रही हूँ। इसमें कम से कम पंद्रह से बीस सूट इसमें आपके ईजिली एडजस्ट हो जाएंगे। सूट रखिए, कंबल रखिए, चादर रखिए, बच्चों के कपड़े रखिए, सर्दी गर्मी के, तो किसी भी तरह से आप इसमें रख सकते हैं। कोई धूल वगैरह नहीं जाएगी, बिल्कुल ये पूरा कवर हो जाता है। और इसकी अच्छी बात यह है कि दोनों लेयर बहुत ही अच्छे से इसमें एडजस्ट हो जाती हैं। I hope आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा। अगर आइडिया अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें, और जो मेरे साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। और प्लीज़ एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कीजिए। मैं अपनी हर वीडियो में आपको बोलती हूँ कि एक कमेंट तो ज़रूर कीजिए, जिससे क्या होता है कि मेरा मोटिवेशन बढ़ता है और मैं आपके लिए इससे भी अच्छे अच्छे आइडिया लेके आऊँगी। देखिए इस तरह से मैंने इसमें कम से कम बीस सूट के अराउंड मैंने इसमें सूट रख ली है और इस तरह से इसको बंद कर लिया है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही ब्यूटीफुल सा बैग है। इस तरह से हम अपने सामान को ऑर्गेनाइज करके बेड वगैरह में, दीवान में रख सकते हैं और मतलब कपड़े गंदे भी नहीं होंगे और पता भी चल जाएगा कि इस बैग में मतलब कि हमने स्वेटर्स रखी हैं या सूट रखे हैं और कोई भी धूल मिट्टी नहीं जाएगी। ये देखिए इसकी फाइनल मेजरमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। I hope आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा। Thank you friends, मिलते हैं नई वीडियो में एक नई आइडिया के साथ। Bye bye.